तो संकर जी कहते हैं साधियों की गाली हैं हमें बाद में मिल नहीं नंदी जी चुप रहो ठीक है महराज जैसा कहो राजा धक्ष ने अतिपार कर दी और भोशना कर दी सुनो आज के बाद किसी भी यग में भगवान संकर का कोई भाग नहीं होगा अब तो नंदी से नहीं रहा गया बोले क्यों तो राजा धक्ष बगगबगग करने लगा नंदी ने तमक कर खड़े होकर स्राप दिया है राजा जब से आए हो बगगबगगबग कर रहे हो मरकट लोचन माला बंदर सी आँख वाला संकर जी ऐसे संकर जी बैसे संकर जी दैसे सना जाओ हमारा स्राप है तुम्हारा मूबक रेका लग जाए तो राजा दप्च की तरप से भ्रगु जी डाड़ी पर हाथ फेरते हुए बोले भाई नंदी ये ससुर दामाद का मामला था तुम बीच में ओचकर क्यों बोले जाओ हमारा आज भी स्राप है भगवान संकर के जितने गण हैं सबके सब पाखंडी हो जाए नंदी जी बोले हमें पाखंडी का जाओ हम भी स्राप देते हैं बाबाजी तुम्हारे जैसे जितने ब्राम्हण हैं सबके सब मगना चटकार ब्राम्भन बन जाब है लेओ हम ब्राम्भनों को तब से ही स्राप लगी है मांगने की आज तक नहीं उत्री बोलो जैसी आराम भगवान संकर भोले नात ने सोचा आय तो थे सम्मान समारोह को चल रहा है स्राप समारोह इधर से स्राप ये दे रहा है उधर से बो दे रहा है ये सम्मान समारोह थोड़ी है ये तो स्राप समारोह है भगवान संकर तो भोले नात है अरे इसलिए सब को तो कहते हैं देव भगवान संकर को कहते हैं महा देव क्या कहते हैं संकर जी को बोलो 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 जो भी सामन के महीने में भगवान संकर के उपर राम राम लिखकर बिल्लो पत्र चड़ाता है उसे हजारों यग करने का फल और पुन प्राप्त हो जाता है